हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल LLbvideos में। आज हम बात करते हैं भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी की धारा 307 की, जिसमें बताया गया हत्या का प्रयास यानी अटेम्प्ट टू मर्डर। चलिए जानते हैं। किसी व्यक्ति की हत्या का मामला अगर सामने आता है तो ऐसा करने वाला व्यक्ति आईपीसी की धारा 307 के तहत अपराध करता है। इसमें निम्न प्रकार से निम्न पॉइंट है, चलिए जानते हैं। फर्स्ट पॉइंट, आसान शब्दों में कहे तो यदि कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति की हत्या का प्रयास करता है लेकिन जिस पर वह हमला किया गया है, जिस पर वह हमला कर रहा है, उस व्यक्ति की अगर जान नहीं जाती है, किसी कारणवश वह जिंदा बच जाता है, दोषी व्यक्ति पर आईपीसी की धारा 307 के तहत न्यायालय द्वारा मुकदमा चलाया जाएगा। क्या होती है सजा? हत्या की कोशिश करने वाले आरोपी पर आईपीसी की धारा 307 के तहत दोषी पाए जाने पर उसे कठोर सजा का प्रावधान है। दोषी व्यक्ति को 10 साल तक की सजा और जुर्माना और दोनों से दंडित किया जा सकता है। सेकंड पॉइंट, यदि जिस व्यक्ति पर हमला किया गया है यदि उसको गंभीर चोट लगती है तो उस व्यक्ति को आजीवन कारावास से दंडित किया जाएगा और साथ ही साथ आर्थिक दंड से दंडित किया जाएगा। आर्थिक दंड एक्यूज की हैसियत के अनुसार न्यायालय द्वारा तय किया जाता है। थर्ड पॉइंट, यदि कोई ऐसा व्यक्ति किसी की हत्या करने का प्रयास करता है जो खुद किसी दूसरे अपराध में आजीवन कारावास की सजा काट रहा है तो उस व्यक्ति को इस धारा के अंतर्गत दोषी पाए जाने पर मृत्युदंड से दंडित किया जाएगा। फोर्थ पॉइंट, अगर कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति पर हमला करता है लेकिन हमला करने वाले का इरादा उसकी हत्या करना या उसे गंभीर चोट पहुंचाना नहीं था, तो हमला करने वाले व्यक्ति पर मामला धारा 307 की जगह धारा 325 के अंतर्गत दर्ज किया जाएगा और उसी के अनुसार न्यायालय द्वारा सजा सुनाई जाएगी। आईपीसी की धारा 307 में दंड का प्रावधान किया गया है। अगर कोई व्यक्ति आईपीसी की धारा 307 के तहत अपराध करता है तो यह गैर जमानती और संज्ञेय अपराध है और सेशन कोर्ट यानी सत्र न्यायालय द्वारा विचारणीय है और यह अपराध समझौता करने योग्य नहीं है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप मेरी आईडी को फॉलो करें एंड चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.